दोस्तों, मैं हूं दीपेश। आज हम बात करने वाले हैं किसी वैकेंसीज में जो फ़ोटो अपलोड करते हैं आप लोग और बार बार आप लोग का फ़ोटो के कारण से फॉर्म रिजेक्शन हो जाता है, तो किस साइज़ में और कैसा फ़ोटो अपलोड करने की ज़रूरत है आपको, इसके बारे में हमारा यह वीडियो आपका बना हुआ। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यूट्यूब का चैनल है हमारा, Vacancy Searchers के नाम से आपको आएगा। टेलीग्राम चैनल पे भी आप इसको सर्च कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप पे भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं, कैसे करना है इसके लिए मैं ऑलरेडी एक नोट तैयार कर चुका हूं ताकि आप लोग को मैं बता दूं। सबसे पहले मैं आपको देख लिए, स्पेशली ये जो एसएससी का सीजीएल अभी आया हुआ है उसके रिगार्डिंग ये हमारा बना हुआ यह नोट है कि एसएससी सीजीएल में आपका कैसे फ़ोटो आपको लेना है और कैसा फ़ोटो आपको अपलोड करना है। यह जानकारी आपको लगभग किसी भी चैनल पे जल्दी नहीं मिलने वाला है, लेकिन स्पेशली आपको यह वीडियो बनाया गया ताकि आपका फ़ोटो के कारण जो फॉर्म रिजेक्शन होता है उससे आप बच पाएँ। पहली बात जो आपको है, सबसे पहली बात हम देख रहे हैं कि नंबर वन में जो बात है, फ़ोटो तीन महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, फ़ोटो आपका 90 डेज़ से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। फ़ोटो आपका यदि तीन माह से ज़्यादा होता है तो आपका चेहरा से वो मैच नहीं करता है। यदि आपका फेस से वो मैच नहीं करता आपका इमेज, तो आपको एग्जामिनर एग्ज़ाम में आपको परेशानी हो सकती है। वो लोग आपको शक के निगाह से देखते हैं और आपको एग्ज़ाम में बैठने से वो लोग मना भी कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा वेरिफिकेशन के प्रोसेस से गुजरना पड़ सकता है। तो आप प्रयास करें कि आपके चेहरे से मैच करता हुआ फ़ोटो ही डालें। उसके अलावा सेकंड वन जो चीज़ है वो यहाँ पर देखने वाली बात है कि फ़ोटो कलर वाली चाहिए। जी हाँ दोस्तों, फ़ोटो जो है चाहिए वह कलर है, यदि आप खिंचाए हैं तो ही चलेगा, ब्लैक एंड वाइट नहीं। यानी कि प्लेन फ़ोटो जो ब्लैक एंड वाइट होता है वो फ़ोटो आपका नहीं चलने वाला है। आपका फ़ोटो बिल्कुल कलर में है वही आप डालें तो बेहतर है। थर्ड नंबर का जो नोट है वह है साइज़। जो साइज़ बहुत बड़ा मैटर पड़ता है। एक तो साइज़ कम ज़्यादा होने से आपका फॉर्म में सबमिट लेता नहीं है, इनकेस किसी किसी फॉर्म में लेता भी है तो आपका रिजेक्शन का केस आ जाता है। तो वहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात है कि फ़ोटो का जो साइज़ है वो आपको 20 के बी सबसे कम और ज़्यादा ज़्यादा 50 के बी, बीस से भी के बी से कम वाला फ़ोटो भी आपको नहीं यूज़ करना है और 50 के बी से ऊपर वाला फ़ोटो भी आपको यूज़ नहीं करना है। 20 के बी से 50 के बी के बीच का जो साइज़ है फ़ोटो में वो होना चाहिए, उसी को आप फॉर्म में अपना अपलोड करें। उसके नेक्स्ट वाला जो बात है कि डायमेंशन आपका 3.5 cm आपका जो है विड्थ होना चाहिए, चौड़ाई होना चाहिए और 4.5 cm आपका हाइट होना चाहिए। मेरे कहने का मतलब कि साढ़े तीन जो सी एम है वो आपका चौड़ाई का होना चाहिए और साढ़े चार सी एम आपका हाइट होना चाहिए, ऊंचाई होना चाहिए। फ़ोटो की ऊंचाई साढ़े चार सेंटीमीटर होना चाहिए और उसका चौड़ाई जो है वह साढ़े तीन सेंटीमीटर होना चाहिए। यदि इस तरह का फ़ोटो आप यूज़ करते हैं तो आपका फॉर्म जनरली रिजेक्शन में नहीं जाता है। इसके अलावा और जो चीज़ें हैं, देखिए मैं आपको बता दूं कि फ़ोटो लेते समय टोपी या चश्मा नहीं लगे होने चाहिए और दोनों कान साफ-साफ दिखने चाहिए। कि फ़ोटो जब आप लेते हो अपना, चाहे खुद के मोबाइल से खिंचवाते हो या किसी कैफ़े में या फिर किसी स्टूडियो में जाके बनवाते हो या जिस भी तरीक़ा से बनवाते हो, तो उस समय आपको ध्यान लेने वाली बात है कि आप अपने सर के ऊपर टोपी नहीं पहने हो, चश्मा नहीं लगाए होने चाहिए। उसके अलावा जो भी और भी अलग-अलग तरीके के चीज़ आप एक्स्ट्रा यूज़ कर लेते हो अपने जीवन यापन में, अपने स्टाइल के लिए, उन सब चीज़ों से आपको बाज आना होगा और दोनों कान आपका साफ-साफ दिखना चाहिए। जब भी आप फ़ोटो खिंचवाते हैं दोनों आपका कान साफ-साफ दिखना चाहिए और पोस्चर आपका सीधे लग रहा हो कि आपको ही देखा जा रहा है, ऐसा होना चाहिए। <clears throat> एकदम नज़र आगे की ओर होना चाहिए और आपका जो है दोनों कंधा एकदम इक्वल होना चाहिए, दोनों कंधा बिल्कुल बराबर में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक कंधा नीचे एक कंधा ऊपर होना चाहिए। दूसरा जो नेक्स्ट यानी सिक्स्थ पॉइंट हम लिखे हैं, फोटो ब्लर नहीं, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। बहुत सारे अपने सेल्फी कैमरा में लोग ब्लर यूज़ करते करते हैं या फिर जो सेल्फी होता है वो तो अपने हिसाब से अच्छे दिखने के लिए होते हैं, लेकिन आपको अच्छा नहीं, आपको जो एक्चुअल जो सब कुछ होना चाहिए, दोनों आँख क्लियर खुला होना चाहिए, बराबर में होना चाहिए, दोनों कान दिखना चाहिए, दोनों कंधा बराबर होना चाहिए, टोपी चश्मा नहीं होना चाहिए। ऐसा फोटो आपको खिंचवाना है और ब्लर का तो यूज़ ही नहीं करना है। आपका फोटो बिल्कुल क्लियर चकाचक यदि आना है, जितना अच्छा है उतना बेहतर है। और उसके अलावा आपको और भी ध्यान देने वाली बात है, जब भी फ़ोटो बनवाए तो बैकग्राउंड जो लोग बना लेते हैं तो बैकग्राउंड आपको लाइट रखना है, वाइट रखिए, नहीं तो कोई भी एक कलर का लाइट कलर रखिए, डीप नहीं, जैसे कि रेड है या फिर ब्राउन है, पर्पल वगैरह है, ये सबको आप यूज़ नहीं कर सकते, ग्रीन वगैरह का आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। आप बिल्कुल लाइट कलर रखिए, लाइट ब्लू, स्काई ब्लू रखिए या फिर लाइट येलो रखिए, या नहीं तो बिल्कुल वाइट ही छोड़ दीजिए, कोई समस्या नहीं है। स्पेशली और एक रिक्वेस्ट है जो कि है ख़ास करके महिलाओं के लिए कि वो लोग क्या कर लेते हैं कि अपने सेल्फी में फ़िल्टर वगैरह यूज़ करते हैं अच्छा दिखने के लिए। भैया वहाँ पे अच्छा नहीं होना चाहिए, आपका फॉर्म में बहुत मस्त आप कैटरीना कैफ दिख रहे हैं और एग्जामिनेशन हॉल में जाइए तो वहाँ कुछ और दिखे तो वहाँ आपको सीधे भगाया जाएगा। तो ऐसा ध्यान रखिए कि आपको जो फ़िल्टर यूज़ करते हैं वो यूज़ ना करें, ताकि जो आपका ओरिजिनल चेहरा है, ओरिजिनल आपका फ़ोटो है, वो आपका चेहरा से मैच होना चाहिए, लुक मैच होना चाहिए, तभी आपको एग्जामिनेशन हॉल में आपको एंट्री मिलेगी, नहीं तो बाद में समस्या खड़ा हो सकता है। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान देनी है जब भी आप फ़ोटो बनवाते हैं।
तो इन सब चीज़ों पे आप ध्यान दीजिए, नहीं तो आप समस्या में आ सकते हैं। आप चाहे तो इस चीज़ों को एक बार आप डाउनलोड कर लें, इसके स्क्रीनशॉट इसको आप ले लें, ताकि आपको फ़ोटो बनाने के समय में बिल्कुल आपको ख्याल रहे किन किन चीज़ों को आपको ध्यान में रखनी है। यही था नॉलेज जो कि खास करके S S C C G L के लिए तो है ही, यही लगभग लगभग आसपास का साइज़ लगभग हर एक फॉर्म का होता ही है। कुछ कुछ फॉर्म में आपको केबी को 20 से 15 कर दिया जाता है या केबी को ध्यान में नहीं रखा जाता है। कुछ कुछ फॉर्म में जो है डायमेंशन भी थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन लगभग 99% फॉर्म का जो साइज़ है लगभग यही डायमेंशन यही है, फॉर्म का जो फ़ोटो का साइज़ है यही होता है और सब कुछ यही ध्यान में रखना होता है। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको फ़ोटो जो किस तरह का चाहिए ये तरीका आपको बिल्कुल मालूम हो गया होगा और इस तरीका से यदि आप फ़ोटो खिंचवाते हैं तो आपको किसी भी फॉर्म में फ़ोटो के कारण रिजेक्शन नहीं मिल जाता है। जनरली क्या होता है कि कैफ़े वाले भैया को तो बिल्कुल मालूम है कैसे क्या करना है, लेकिन बहुत सारे कैफ़े वाले क्या होता है कि बस ऐसा ही चलने देते हैं। वह जो इंस्ट्रक्शन है फ़ोटो के लिए नोटिफिकेशन में उसको पढ़ते नहीं है, ऐसा ही चलने जो मन सो कर देते हैं और जो फॉर्म भरवाने जाते हैं उसको तो उससे मतलब होता नहीं, जनरल नॉलेज तो होता नहीं है। तो आपके लिए भी नॉलेज बहुत ज़रूरी है कि हमारा फॉर्म रिजेक्शन ना हो जाए तो हमारा फ़ोटो किस तरह का होना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं कि बस 2020 में जो फोटो डाले थे ना वही फोटो 21 में यूज़ कर लेते हैं, वही 22 में यूज़ कर लेंगे। नहीं भैया मत करिए ना, 20 रुपया का तो मामला है, खिंचवा लीजिए फ्रेश फ़ोटो और अच्छा से यूज़ करिए तो बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ है। यदि हुआ है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को हमारा और लाइक भी दबा लीजिए, और यदि नहीं हुआ है कुछ दिक्कत रह गई तो मुझे कमेंट करिए ना, ताकि इसमें हम सुधार कर लेंगे अपना, और अपने दोस्तों को भी यह वीडियो शेयर करिए ताकि उसको भी यह मालूम हो जाए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत।